अस्सलाम वालेकुम। आसिफ इसरार भाई ने कमेंट करके हमें बताया उनका सिलाई का नीचे का सिलाई सही नहीं आ रही है, तो हमने काफ़ी video बना रखे हैं, उनको समझ में नहीं आ रही है। नीचे का सिलाई सही नहीं आती, एक ही वजह है। ये देखिए, हम bobin निकालते हैं। ये जो bobin है हम इसको ऐसे देखेंगे, bobin में कभी-कभी सुई लग के यहाँ पे खांच निकल जाती है, ये इसमें खांच रहती है, तो ये कभी-कभी ऐसे हम इसको खींचेंगे तो कहीं पे रुकावट ना हो तो समझ लें कि हमारा नीचे का bobin सही है। और ये बिल्कुल ढीला नहीं आना चाहिए, थोड़ा पकड़ के आना चाहिए एक जैसा। ऐसा नहीं कि कहीं पे ज़्यादा लूज़ दे रहा है फिर टाइट हो जा रहा है, लूज़ दे रहा है, तो आपका सिलाई ख़राब दे देगी। और नहीं तो आ, हो सकता है कि आप ये bobin या इस ये, ये इसको कहते हैं केस, ये bobin है, ये केस है, इसको डब्बी भी बोल सकते हैं, bobin डब्बी। तो इसको चेंज कर लीजिए, ये bobin डब्बी को चेंज कर लीजिए। अगर ये सिलाई स्प्रिंग अगर सही नहीं होगा तो सबसे पहले क्या कीजिए कि स्प्रिंग के अंदर ऐसे खोल के धागा लगा के देखिए, ये धागा ऐसे पकड़ के खोल के देखिए, इसके अंदर एक ज़रा भर भी कचरा रहेगा तो आपका सिलाई कितना भी मिलाएंगे सही नहीं आएगी। और दूसरा नंबर, यहाँ पे इसके अंदर, इसके अंदर अगर कचरा रहेगा तो सिलाई सही नहीं आएगी। आप कितना भी मिला लीजिएगा तभी भी सही, कितना भी कुछ भी कीजिएगा सही नहीं आएगी। तो और दूसरा तीसरा नंबर ये स्प्रिंग, ये स्प्रिंग देखिए, स्प्रिंग अगर सही है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं सही है तो स्प्रिंग का setting कीजिए। ये यहाँ, यहाँ का बोल्ट खोल के थोड़ा सा ये इसको बाहर करके टाइट कीजिए ताकि स्प्रिंग रुकावट ना हो। अगर स्प्रिंग कुछ ज़्यादा ही ढीला है तो इसको ऐसे करके ये बोल्ट में इसको ऐसे करके पेचकस डाल के इसको ऐसे टाइट कर सकते हैं। अब ज़्यादा टाइट हो गई है, ये देखिए। और ये अगर ऊपर का सिलाई अगर खींचा खींचा आ रहा है तो इसको आप ढीला कीजिए, स्प्रिंग को लूज कीजिए, स्प्रिंग को लूज कीजिए, इसको भी थोड़ा लूज कीजिए। अगर नीचे का सिलाई टाइट आ रही है तो आप इसको स्प्रिंग को टाइट कीजिए, स्प्रिंग को टाइट कीजिए। और ये bobin को, bobin को जो इस bobin डब्बी जो होती है, इसका जो स्प्रिंग बारीक सा स्प्रिंग रहती है, ये बोल्ट को हल्का सा हल्का सा इसको खोल के, ज़्यादा अगर ये टाइट है तो इसको खोल के अब ढीला कीजिए, ऐसे खोल के इस तरह ढीला कर लीजिए। अगर ये ढीला है तो इसको टाइट कर लीजिए। अगर ढीला टाइट करने से एक जैसा अगर ये धागा खिंचा नहीं रहा है तो समझ लीजिए ये पत्ती ख़राब हो गई है। ये जो पत्ती होती है पत्ती ख़राब हो जाती है, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा दिन तक ये पत्ती नहीं चलती है, इसलिए बॉबिन डब्बी चेंज कर लेना ही बेहतर रहता है। आप ये दो और ये, इससे आपको सही हो जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे खांस तो नहीं ना है, यहाँ पे धार उर तो कहीं पे नहीं ना है, या धार ये प्लेट प्लेट के अंदर बीच में जो रहता है, तो इसको पकड़ के ये बीच में हॉल रहता है, इस ये प्लेट को खोल के ये हॉल को है ना अच्छा से घिस लीजिए कि कहीं पे भी अगर धार रहेगा तो धागा खींच खींच के आएगा और फिनिश फिनिशिंग सिलाई नहीं देगी। अब इत, अभी मैं दो चीज़ बताया हूँ, bobin और ये झाल, ये झाल और ये प्लेट का और ये स्प्रिंग का, ये तीन चीज़ setting कर लीजिए, आपका सही हो जाएगा। एक बार और फिर से सुन लीजिए, अगर bobin bobin देख लीजिए, इसमें कभी-कभी क्या होता है सुई लगती है ना तो इसमें सुई का हल्का खांच निकल जाता है, यानी ये टूट जाता है। तो ऐसे हाथ डाल के bobin को नचा के देख लीजिए कहीं पे धार तो नहीं ना। अगर धार है तो bobin चेंज कर लीजिए। अगर ये यहाँ से धागा सप्लाई सही नहीं आ रही है तो ऐसे पकड़ के खींच के देखिए, अगर सही नहीं आ रही है तो इसको चेंज कर लीजिए डब्बी को। अगर ये थोड़ा पकड़ के थोड़ा टाइट आ रही है तो समझ लीजिए डब्बी सही है। और ये कुछ ज़्यादा बाहर भी नहीं रहना चाहिए डब्बी, डब्बी इतना अंदर रहना चाहिए। अगर कुछ ज़्यादा ही अंदर है तो आप क्या कीजिए, डब्बी के अंदर एक कपड़ा का टुकड़ा या स्ट्रिप का टुकड़ा डाल के और इसके बाद इसको बैठा लीजिए। कभी-कभी क्या है ज़्यादा अंदर रहने से भी ये डब्बी सही से नाचती नहीं है। अगर सही से नाचेगी नहीं, सही से नाचेगी नहीं है, धागा हम पकड़ के खींचेंगे एक जैसा हमारा धागा नहीं चलेगा तो सिलाई ख़राब देगी। तो हमारे अंदाज से आपका नीचे का सिलाई या लूज होगा या खींच के आ रहा होगा। अगर लूज होगा तो आप इसको टाइट कीजिए। ये स्प्रिंग अगर हम इसको ऐसा पकड़ लेते हैं स्प्रिंग को तो ज़्यादा खींच खींच के आ रहा है, ये देखिए कुछ ज़्यादा टाइट हो रहा है। अगर इसको टाइट करने से ये टाइट नहीं हो रहा है तो ये डब्बी को चेंज कर लीजिए। अगर ये लूज़ दे रहा है तो डब्बी को चेंज कर लीजिए। टाइट होने से अगर टाइट नहीं हो रहा है तो डब्बी को चेंज कीजिए।
अगर ये टाइट दे रहा है, नीचे का सिलाई टाइट दे रही है, तो ये स्प्रिंग के पास, पत्ती के पास ये बोल्ट है, ये बोल्ट छोड़ के ये वाला बोल्ट को आपको ढीला करना है। अगर लूज ही दे रहा है तो आप इसको ऊपर वाले जो झाल है स्प्रिंग को थोड़ा टाइट कर लीजिए, इसको टाइट कीजिए। अगर नीचे का कुछ ज़्यादा लूज हो रहा है तो आप इसको थोड़ा टाइट कीजिए, इसको थोड़ा टाइट कीजिए, इसके बाद और इसको टाइट कीजिए, इसको टाइट कीजिए। और एक ज़्यादा ही नहीं टाइट करना, थोड़ा थोड़ा टाइट करना है, सिलाई मारना है, थोड़ा थोड़ा टाइट करना है, सिलाई मार के मिलाना है। तो यकीनन है कि आपका setting सही हो जाएगी धागा का। अगर नहीं समझ में आता है तो हमको पूरा डिटेल कमेंट कीजिए कि कैसे कैसे सिलाई लूज आ रही है, टाइट आ रही है, तो फिर मैं दोबारा आपको तरीका बता देता हूँ। लेकिन मैं जो तरीका बताया हूँ यकीनन सही हो जाएगी। बस आज के लिए बस इतना ही। video अच्छी लगे लाइक करें।